Your Excellency, राष्टपति पूतीन, सम्मानित अतिजिगान, नमस्कार, मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकनोमिक फोरम में आप से वर्चुल रूप से जूढने का मोका मिला। इसी महिने वल्दी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइल्स्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्टिय सहयोग का एक प्रमूख वैश्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूँ और उन्हें बधाई भी देता हूँ। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उस समय हमने भारत की एक फार इस नीती की गोष्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फार इस के साथ विबिन्दक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। Friends, चाहे हम International North-South Corridor की बात करें, चिन्ने वल्दी वस्तोक Maritime Corridor की या Northern Sea Route की भविश्च में, Connectivity हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटीक विशों पर रूस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडस्टी के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विश्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेशनलिजम से रश्यन फारिस्ट में तेजी से विकास आ सकता है। फ्रेंड्स भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है। यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूड ग्रेन, फटिलाइजर और फ्यूल की कमी विकासिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है। यूक्रेन संगर्ष की शुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिपूर्ण प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मन में हम अनाज और फटिलाइजर के सुरक्षित निर्यात समंदित हाल की सहमती का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पर्ति पुतीम का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया। और इस फोरम में उपस्तित सभी भागीदारों को हारदिक शुपकामनाय देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।